हमारे सभी प्रिय दर्शकों को सादर प्रणाम, जय माता दी। आज का जो विषय है वो हम है कुंडली मिलान, अर्थात गुण मिलान। यदि किसी भी व्यक्ति की शादी एक ऐसा मौका होता है जो किसी भी व्यक्ति के जीवन में एक नया और बड़ा बदलाव लाता है। एक सफल दाम्पत्य जीवन के लिए पति पत्नी के बीच गुणों का मिलान होना बहुत जरूरी है। हमारे पूर्वजे, हमारे शास्त्र में, हमारे पुराणों में लिखा हुआ है कि कुंडली मिलान करने के पश्चात ही हमें वर और कन्या की शादी करनी चाहिए। इस कुंडली मिलान को हम लोग मेलापक या मिलन पहती भी कहते हैं। साथ में इसे पत्रक मिलान या अष्टकूट मिलान भी कहा जाता है और आम बोलचाल की भाषा में इसे गुण मिलान कहते हैं, कुंडली मिलान इत्यादि हम लोग कहते हैं। तो हम लोग गुण कुंडली के अनुसार मिलाया जाता है। किसी भी व्यक्ति की कुंडली उसके date of birth, date of time और बर्थ प्लेस के आधार पर बनाया जाता है। विवाह के पूर्व लड़के या लड़कियों की कुंडली मिलाने का जो रिवाज हमारे बरसों से चली आ रही है हमारे समाज में, हमारे पूर्वज कुंडली मिलान करके ही किसी भी लड़के लड़की की शादी इत्यादि करते थे। लेकिन आज का ज़माना, आज का जो परिवेश है वो बहुत अलग हो गया है। आज बहुत सारे माता-पिता, बहुत सारे लड़के लड़कियां बिनी, बिना कुंडली मिलान किए ही शादी कर लेते हैं, जिसके कारण भविष्य में शादी के बाद बहुत सारी परेशानियां उनको झेलनी पड़ती है। तब हमें मालूम चलता है कि इन लोगों की जो शादी हुई थी वो कुंडली के मिलान के अनुसार नहीं हुई थी, इसके कारण से ये सारी परेशानियां उसके जीवन में आती है। तो सबसे बड़ी बात है कि हम लोग कुंडली क्यों मिलाते हैं दोस्तों। कुंडली मिलाने का भी एक अहम तथ्य ये है कि शादी के बाद हम लोग दोनों वर एवं कन्या के आपसी सामंजस्य अच्छे बने रहें, ये देखते हैं। साथ में दोनों के स्वास्थ्य अच्छे रहें, दोनों का किसी प्रकार अनिष्ट ना हो, दोनों की शादी के बाद आर्थिक स्थितियां अच्छी रहे या किसी प्रकार की आर्थिक स्थितियां का नुकसान उनके बीच ना आवे, साथ में उन दोनों के रति सुख अच्छे से प्राप्त हो सके और दोनों के संतान सुख की प्राप्ति हो सके। इसलिए कुंडली को मिलाना, कुंडली मिलान, गुण मिलान अति आवश्यक होता है। हमारे ज्योतिष में इसे अष्टकूट मिलान भी कहते हैं, अर्थात आठ गुणों को मिलाया जाता है, जो इस प्रकार है।
वर्ण, वश, तारा, योनि, ग्रह मैत्री, गण, भकुट एवं नाड़ी। और आप यहाँ डिस्प्ले में देख रहे होंगे कि उसके सारे के सारे लिस्ट आए हैं, उसके बगल में उनके अंक भी आधारित निर्धारित की गई है। सबके एक एक कुछ न कुछ अंक हम लोग आवंटित किए हुए हैं। तो आप देख सकते हैं वर्ण, वर्ण को एक अंक मिला हुआ है, वश्य को दो, तारा को तीन, योनि को चार मिला हुआ है, ग्रह मैत्री को पाँच मिला हुआ है, आपको गण को छः अंक हम लोग यहाँ निर्धारित किए हुए हैं, और आपको हो गया भकुट को सात एवं नाड़ी को आठ अंक यहाँ मिले हुए हैं। तो हम लोग किस प्रकार कुंडली का मिलान करते हैं? यदि हमारी राशि, हमारी कुंडली में यदि चंद्रमा जिस राशि में बैठे हों और जिस नक्षत्र में है, तो चंद्रमा राशि एवं नक्षत्र राशि से हम लोग कुंडली के मिलान करते हैं। यदि आप हमारे चैनल में नए हैं, कृपया हमारे चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें। नीचे जो लाल बटन है वो सब्सक्राइब का है। सब्सक्राइब करते ही आपको हमारी जो नई नई महत्वपूर्ण जानकारियाँ समय पर मिल जाया करेंगी। तब हम बात आगे बढ़ाते हैं कि एक आपको यहाँ पर चार्ट आ रहा होगा जो आपको राशियों के बारे में लिखा हुआ है, साथ में राशियों का नंबर है, नाम है, उसके स्वामियों के बारे में है। हम अधिकांशतः वीडियो में ये चार्ट देते हैं, लेकिन जो नए सब्सक्राइबर हैं तो या जो नए सीखने वाले ज्योतिष हैं या सीख रहे हैं, समझ रहे हैं, उनके लिए ये चार्ट गुण मिलान के लिए, कुंडली मिलान के लिए अति आवश्यक है। आप यहाँ देख रहे होंगे एक से लेकर बारह तक का नंबर लिखा हो, उसके बगल में आपको राशि के नाम लिखे होंगे, मेष से लेकर आपको मीन तक, और उसके बगल में देखिएगा स्वामी के नाम होंगे, मंगल से लेकर आपको बृहस्पति तक। इसी प्रकार अपनी कुंडली में हम लोग को देखना कि चंद्रमा किस नंबर पर बैठे हुए हैं, उस नंबर के आधार पर आप यहाँ राशि निकाल सकते हैं और उसके स्वामियों के भी नाम आप निकाल सकते हैं। उसी प्रकार देखिएगा, मैं एक अलग एक और चार्ट आपको दे रहा हूँ जो नक्षत्र हमारे जो कुंडली में, हमारे ज्योतिष में 27 नक्षत्र होते हैं और हर तीन तीन नक्षत्र के एक एक स्वामी निर्धारित किया गया, जिसमें आपको राहु और केतु भी होते हैं। आपको ये भी आपको आसानी रहेगी कि आप यदि कुंडली मिलान किसी भी व्यक्ति, किसी वर या कन्या के कर रहे हैं तो वो चंद्रमा किस राशि में स्थित है उसके स्वामी मालूम चल जाएंगे, प्लस उस राशि में किस नक्षत्र पर स्थित है उसके भी स्वामी की आपको जानकारी मिल जाएगी। तो इससे आपको कुंडली मिलान या जन्म कुंडली या अष्टकूट मिलान इत्यादि में आपको आसानी महसूस होगी। यदि फिर भी किसी प्रकार की यदि परेशानियां आपको होगी तो आप हमें लास्ट में कमेंट बॉक्स में अवश्य हमें इसकी बातें बताएं।
और हमारे साथ ये वीडियो आप अंत तक देखें, तभी आपको कुंडली मिलान के बारे में अच्छी से समझ में आ जाएगी। और जो कुंडली में जो आठ गुण हम लोग मिलाते हैं उसके क्या-क्या रोल होते हैं, क्यों महत्वपूर्ण होते हैं हमारे कुंडली मिलान में ये आठों गुण मिलाना, वो आपको अच्छी तरह समझ में आएगी। अब चलिए हम लोग सिलसिलेवार हम लोग यहाँ पर देख सकते हैं कि लिस्ट में जो हमारे यहाँ डिस्प्ले में आ रही है कि एक से आठ तक जो गुण है मेरे को उसको मिलाना, सबको जो नंबर दिया गया है और सबका जो टोटल होता है वो छत्तीस होता है। इसलिए कहा गया छत्तीस गुण मिलने चाहिए। हमारे ज्योतिष में छत्तीस में से यदि अठारह गुण भी हमारे किसी वर और कन्या के मिल जाते हैं तो हम लोग शादी के लिए हाँ बोल देते हैं। ये जनरली शादी मतलब एवरेज से थोड़ा सा नीचे होती है। यदि अगर हमारे 36 गुण में से 18 से लेकर 24 गुण तक किसी वर कन्या की कुंडली मिलती है, गुण मिलान होता है, तो ये मैरिड लाइफ को एवरेज बताता है। यदि इसी प्रकार 36 मई से आपको 25 से लेकर 30 गुण तक किसी भी वर कन्या कुंडली मिल जाए तो ये हमारे बेस्ट मैरिड लाइफ कहलाता है। और 36 में से आपको 31 से लेकर 36 गुण मिल जाते हैं यदि किसी वर कन्या कुंडली में, तो ये परफेक्ट मैरिज लाइफ को बताता है। अब चलिए हम लोग बात करते हैं पहले पहले गुण के बारे में। पहले कूट गुण जो है वर्ण है। वर्ण को एक अंक मिला गया है। वर्ण का अर्थ होता है वो हमारे स्वभाव, हमारे रंग को बताता है, साथ में ये हमारे समझदारी को बताता है, ये हमारे ईगो लेवल को भी बताता है कि शादी के पश्चात वर कन्या के जो बीच में आपसी तालमेल रहेगा वो कैसा रहेगा। वर्ण हमारे ज्योतिष में चार प्रकार के बताए गए हैं, ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र। उसी प्रकार दूसरा जो गुण हो गया वो हो गया वश्य। वश्य का संबंध भी हमारे मूल व्यक्तित्व से ही बताता है। इससे हम लोग आकर्षण देखते हैं, अट्रैक्शंस देखते हैं, कंट्रोल पावर देखते हैं, नियंत्रण देखते हैं कि वर और कन्या के बीच में कैसा नियंत्रण रहेगा, किसका नियंत्रण ज़्यादा रहेगा, किसका कंट्रोल पावर ज़्यादा रहेगा। इसे दो अंक हम लोग इसलिए दिए हुए हैं। और वश ज्योतिष में पांच प्रकार के होते हैं, चतुष्पाद, मानव, वनचर, जलचर एवं कीट। जिस प्रकार जलचर वन में नहीं रह सकता है, उसी प्रकार वनचर जल में नहीं रह सकता है। इसलिए हम लोग इसे दो अंक देते हैं। अब हम लोग बात करते हैं तीसरे गुण की जो होते तारा। तारा को हम लोग तीन अंक निर्धारित किए गया है। तारा से हम लोग क्या देखते हैं? तारा से हम लोग समझदारी देखते हैं। शादी के बाद हमारी जो लाइफ है कितना ऑस्पिशियस रहेगी, कभी-कभी शादी के बाद हमारे जीवन में बहुत ज़्यादा बदलाव आता है, जीवन हमारा टिपिकल हो जाता है, लेकिन कभी-कभी यही जीवन बहुत अच्छा हो जाता है, हमारी समझदारी बढ़ जाती है। इसलिए तारा से हम लोग ये देखते हैं, तारा को तीन अंक दिए गए हैं। अब चौथा जो गुण है वो हो गया योनि। योनि को चार अंक हमें मिले हुए हैं इस गुण मिलान, इस कुंडली मिलान में। योनि का संबंध शादी के पश्चात हमारे सेक्स डिजायर को बताता है कि वर और कन्या के बीच में जो भी यौन संगतता कितनी बनी रहे वो दर्शाता है योनि से। योनि हमारे ज्योतिष में चौदह प्रकार के बताए गए हैं, अश्व से लेकर सिंह तक। सबसे अच्छी जो होती है, जो अश्व, यदि वर का योनि अश्व हो और कन्या की योनि भी अश्व हो तो सबसे बढ़िया योनि मिलान से कहते हैं। अब उसी प्रकार यदि हम लोग पांचवें गुण को देखते हैं तो वह ग्रह मैत्री बताती है हमारा। ग्रह मैत्री मतलब हमारे नैसर्गिक जो ग्रह हैं आपस में मित्रता है कि नहीं, आपस में शत्रुता है कि नहीं, या आपस में तटस्थ मित्र है कि नहीं। यदि वर और कन्या की चंद्र राशि के जो स्वामी हैं यदि आपस में मित्रता होती है तो ये हमारे विचारों में, स्वभाव में समझदारी लाती है। हम दोनों के विचार, वर कन्या के विचार शादी के पश्चात कितने मिलते हैं, क्या वर कन्या की समझ विचारों को समझता कि नहीं समझता है, या कन्या वर के विचारों को समझता नहीं समझता, ये सारा चीज़ हम लोग ग्रह मैत्री से देखते हैं। यदि वही यदि हमारे चंद्र राशि के जो स्वामी यदि आपस में वर और कन्या के शत्रु होते हैं तो हमारे बीच में समानता, हमारे बीच में संतुलन नहीं बना रहता है। यदि वही हमारे ग्रह मैत्री में जो हमारे स्वामी हैं, चंद्र राशि के स्वामी में आपस में यदि तटस्थ मित्रता होती है तो हमारे जो समानता है, हमारे संतुलन वो एवरेज रहते हैं। अब हम लोग बात करते हैं गण, जो लास्ट के जो तीन है गण, भकुट और नाड़ी, ये हमारे कुंडली मिलान में मिलने ही चाहिए। यदि नहीं मिलते हैं तो ये हमें दोष को बताते हैं, जिस कारण से हमें यदि कुंडली में यदि तीनों मिलान हमारे नहीं मिल रहे हैं, या दोष हमारा गण दोष आ रहा है, बकुट दोष आ रहा है, नाड़ी दोष आ रहा है, इस स्थिति में वर कन्या के विवाह नहीं करवाना चाहिए। गण, गण को हमारे वैदिक ज्योतिष में, हमारे ज्योतिष में छह अंक प्राप्त हैं।
तो गण क्या होते हैं? हमारे ज्योतिष में गण तीन प्रकार के होते हैं, देवगण, मानवगण और राक्षस गण। तो इसके नाम से ही मालूम चल रहा है कि देव और राक्षस में कोई मैत्री नहीं होती है, कोई संबंध नहीं बनता है। तो इसी प्रकार गण से हम लोग अपने विचारों को, अपने व्यवहारिक सोचों को, अपने बीच में जो तालमेल बनते हैं उसको अपने ईगो लेवल कहीं क्रैश तो नहीं कर रहे, ये चीज़ देखा जाता है। यदि दोनों वर कन्या के यदि एक ही गण होते हैं तो सबसे सर्वश्रेष्ठ कहलाता है, चाहे वो देव देव हो, चाहे मनुष्य मनुष्य हो, चाहे आपको राक्षस राक्षस हो। यदि हमारे वर कन्या के बीच में गण में यदि डिफरेंस आता है, यदि वर की यदि देवगण होते हैं और कन्या के यदि राक्षस गण होते हैं तो उसे जीरो अंक या एक अंक दिया जाता है। अब हम लोग बात करते हैं कि यदि गण में जीरो अंक आ जाता तो गण दोष लगता है। तो ये हम लोग को कुंडली की स्थितियां को देखकर हम लोग को बताना चाहिए किसी जातक को कि आप में गण दोष लग रहा है। कभी-कभी क्या होती है कि हमारे कुंडली मिलान में गण जो मिलान होता है वो शून्य आता है, लेकिन हमारे कुंडली में ग्रहों की स्थिति, हमारे चंद्र राशि की स्थिति, हमारे नक्षत्र की स्थिति के अनुसार ये गण दोष या तो खत्म हो जाता है या इसका प्रभाव बहुत कम रहता है। ये आगे हम लोग इसकी चर्चा करेंगे। अब हम लोग बात करते हैं भकुट गुण के बारे में। इसको हमारे ज्योतिष में सात अंक निर्धारित किए हुए हैं। भकुट हमारे आर्थिक स्थिति को बताता है, हमारे फाइनेंशियल स्टेटस को बताता है कि शादी के बाद हमारी आर्थिक स्थिति कैसी रहेगी, हमारे फाइनेंशियल स्टेटस कैसा रहेगा। यदि भकुट जीरो आता है तो ये भकुट दोष को भी दर्शाता है। भकुट दोष तीन प्रकार के होते हैं, आपको षष्ठ, अष्ट, छः, आठ भकुट दोष, नवम, पंचम, नाइन और फाइव भकुट दोष और आपको द्वादश दो, बारह दो भकुट दोष, तीन प्रकार के भकुट दोष होते हैं। लेकिन ये भी हमें कुंडली में देखना चाहिए कि कभी-कभी भकुट दोष लगता है हमारे जन्म कुंडली में, यदि हम कुंडली मिलान करते हैं, लेकिन हमारे ग्रहों की स्थिति, हमारे स्वामियों की स्थिति के अनुसार ये या तो दोष खत्म हो जाता है या इसका प्रभाव बहुत कम रहता है। इसकी भी मैं अलग से एक वीडियो आपको बना के बताऊंगा अच्छी तरह से। अब नाड़ी, नाड़ी को हमारे कुंडली मिलान में आठ नंबर मिले हुए हैं, आठ अंक निर्धारित किए गए। ये बहुत ही इम्पोर्टेंट है। किसी भी जातक की या किसी जातक जातिका कुंडली मिलाते हैं तो कृपया ये जरूर देखें कि नाड़ी दोष उनको नहीं होना चाहिए।
नाड़ी दोष क्या होता है? नाड़ी दोष, नाड़ी भी तीन प्रकार को होते हैं, आदि, मध्य और अंत्य। आदि से वात को देखा जाता है, मध्य से पित्त को देखा जाता है, अंत्य से कफ को देखा जाता है। यदि किसी भी व्यक्ति के, किसी भी जातक जातिका के कुंडली में कुंडली मिलान के समय यदि नाड़ी हमारी जीरो बताती है, अर्थात क्या हो सकता है कि शादी के उपरांत तलाक होने की संभावना हो सकती है, लड़ाई झगड़े आपस में हो सकते हैं। कभी-कभी क्या होता है कि आपको संतान उत्पत्ति में दिक्कतें आती हैं या संतान उत्पत्ति हो जाती है तो उनके शारीरिक रोग उनमें जन्मजात बने रहते हैं, या कभी-कभी क्या होती है कि संतान की उत्पत्ति भी नहीं होती है। ये सारे चीज़ हम लोग नाड़ी से देखते हैं। इसलिए हमारे जन्म कुंडली में, हमारे कुंडली मिलान में कहा गया है कि यदि आपकी कुंडली मिलान यदि अच्छी आपके नंबर आ रहे हैं, गुण मिल रहे हैं, लेकिन नाड़ी दोष अवश्य देखना चाहिए। यदि नाड़ी दोष दिखा रहा है तो उन जातक जातिका कुंडली को आप देखिए कि क्या नाड़ी दोष इस समय खत्म हो रहा है कि नहीं हो रहा है, या नाड़ी दोष का प्रभाव कितना है, उसके अनुसार उसके बाद ही आप उस जातक जातिका, उस वर कन्या की विवाह के बारे में हाँ बोलना चाहिए। साथ में हम तो यही कहेंगे कि जब भी किसी वर कन्या की कुंडली आपके पास आती है तो आप मांगलिक दोष भी अवश्य देखें, क्योंकि मांगलिक दोष से भी हमारे विवाह के उपरांत बहुत सारी परेशानियों को सामना करना पड़ता है वर कन्या को। हमें आशा है कि दोस्तों ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। कृपया हमारे चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें, साथ में लाइक और शेयर करना कदापि इतना भूलें दोस्तों। जय माता दी, धन्यवाद दोस्तों।